नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं the ultimate fighter episode 6 के बारे में। एपिसोड 6 में क्या होने वाला है इसके leaks already last week leak हो गए थे, जिधर हमें ऑलरेडी पता लग गया था कि team Chandler versus team Conor का स्कोर होने वाला है 6-0। और इस एपिसोड में जिसका सब वेट कर रहे थे Conor McGregor versus Michael Chandler की ऑल्टरकेशन भी हुई, जिधर Conor McGregor ने माइकल चैंडलर को पुश कर दिया। ये चीज मैं पहले ऑलरेडी अच्छे से कवर कर चुका हूं, तो जो इंटरेस्टेड है वो लास्ट वीक की वीडियो देख सकता है। बट मुझे ये चीज जरा भी समझ नहीं आई कि टीम चैंडलर के ये दो फाइटर्स क्यों ट्रैश टॉक कर रहे थे कॉनर के साथ। Conor McGregor और माइकल चैंडलर के आर्ग्यूमेंट के बाद पता नहीं क्यों इन दोनों फाइटर्स ने डिसाइड किया कि वो कॉनर को ट्रैश टॉक करेंगे। ये चीज मुझे काफी डिसरिस्पेक्टफुल लगी, क्योंकि ये दोनों फाइटर्स ऐसे एक्ट कर रहे थे कि ये दोनों फाइटर्स कॉनर के इक्वल हैं। ये दोनों फाइटर्स UFC से निकाले हुए फाइटर्स हैं, क्योंकि ये दोनों फाइटर्स गुड इनफ नहीं थे। कॉनर की एक फाइट इन दोनों फाइटर्स के करियर से भी बड़ी होगी। सो यस, मेरे ओपिनियन में उन दोनों फाइटर्स को ट्रैश टॉक नहीं करनी चाहिए थी।
Don't start talking shit, you losing.
Ah, you are all bums.
Get the jet fired up. You're headed home. It's time to go. Great coaching.
अब कॉनर ने जो माइकल चैंडलर को पुश दिया, उस पुश के बाद माइकल चैंडलर उसे पूछ रहा था कि क्या वो अभी फाइट करना चाहता है।
Stacking them up, baby.
Not against me and not Michael, yeah? Some of these kids are in the UFC before you're in the UFC. Oh, show up and break your nose, you little fool, you.
Maybe if you showed up in there, maybe they'd be here. Come on, dude. I can't, can't
Yeah, what, what? Wait.
I knew that was coming. Oh, we're gonna do this? We're gonna fight right now? Out of my way. Let's go, baby. Conor McGregor.
तो माइकल चैंडलर की इसी वॉइस को ट्रोल करते हुए Conor McGregor ने एक खुद का वॉइस नोट ट्वीट किया।
Oh, we're gonna do this. We're gonna fight right now. We're gonna fight right now. Oh, we're gonna do this. We're gonna fight right now.
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं 145 पाउंड्स फेदरवेट चैंपियन Alexander Volkanovski के बारे में। अब एक और चीज जो मुझे जरा भी पसंद नहीं आई, जिसके बारे में मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी कहा था कि UFC ऐसे पोर्ट्रे कर रही है कि याइर रॉड्रिगेज एक चैंपियन है। बाकी इंटरम चैंपियंस के साथ आज तक ऐसा नहीं हुआ, बट UFC ने स्पेशली याइर रॉड्रिगेज के लिए एक न्यू मैक्सिकन एडिशन की चैंपियनशिप बेल्ट निकाल दी। I know कि UFC इस वे से मेक्सिको को प्रमोट करना चाहती है, बट स्टिल ये चीज जरा भी सेंस नहीं बनाती, क्योंकि याइर रॉड्रिगेज एक इंटरम चैंपियन है, ना कि एक real champion. Right now 145 pounds featherweight division का रियल चैंपियन है Alexander Volkanovski. सो मेरी ओपिनियन में जब तक इन दोनों की फाइट नहीं हो जाती, UFC और याइर रॉड्रिगेज को यह एक्ट बंद करना होगा कि वो एक रियल चैंपियन है। इसी के बारे में जब रिसेंटली Alexander Volkanovski से पूछा गया तो Alexander Volkanovski ने इसको लाइट हार्टेड लिया और रियली फन वे से अलेक्जेंडर ने कहा कि अगर याइर रॉड्रिगेज को डाना व्हाइट ने ये वाली बेल्ट दी है तो फिर वो भी डिमांड करता है कि उसकी बेल्ट भी ऑस्ट्रेलियन एडिशन की हो। बट इसके बाद अलेक्जेंडर ने कहा कि याइर रॉड्रिगेज को ये चीज इंजॉय करने दो जब तक ये लास्ट करती है। वो याइर रॉड्रिगेज को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहता और उसके अकॉर्डिंग वो रेट करता है उसकी इंटरम चैंपियनशिप बेल्ट को, क्योंकि उसने ये बेल्ट को जीता against dangerous opponent Josh Emmett. Elon Musk और मार्क ज़करबर्ग के बारे में Alexander Volkanovski का ये कहना है कि वो हैप्पीली मार्क ज़करबर्ग को कोच करेगा और उसके ओपिनियन में मार्क ज़करबर्ग इलॉन मस्क को हरा देगा।
अब इसी के बाद Alexander Volkanovski का एक ESPN interview भी हुआ, जिधर Alexander Volkanovski ने कॉमन चीजों पर बात की कि उसकी प्रिपरेशन याइर रॉड्रिगेज के अगेंस्ट कैसे चल रही है, वो कैसे याइर रॉड्रिगेज के अगेंस्ट फाइट करेगा। बट इसी के साथ Alexander Volkanovski ने यह भी कहा कि वो इस फाइट में याइर रॉड्रिगेज को डोमिनेट वे से हराने वाला है और फिर later end of the year में वो islam makhachev से फाइट करने वाला है। अब मेरी ओपिनियन में अक्टूबर में चार्ल्स ओलिवेरा के साथ फाइट करने के बाद मुझे नहीं लगता कि islam makhachev इस साल फाइट करने वाला है। मे बी अगर islam makhachev लास्ट फाइट की तरह चार्ल्स ओलिवेरा को हरा देता है विदाउट एनी इंजरीज, तब शायद से ये फाइट हमें इस साल देखने को मिले। बट अगर हम islam makhachev की रीसेंट फाइट्स को देखेंगे तो वो इतनी जल्दी फाइट नहीं करता है। इसी के साथ ये रही Alexander Volkanovski की डांस वीडियो। बट क्योंकि Alexander Volkanovski को डांस नहीं आता है तो वो डांस की जगह काफी फनी बॉक्सिंग कर रहा था। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं सरप्राइजिंगली लोगन पॉल ने कॉल आउट किया पैडी पिमलेट को। इन दोनों की राइवलरी बहुत पहले से चलते आ रही है और अब रिसेंटली लोगन पॉल का यह कहना है कि अगर Mark Zuckerberg versus Elon Musk की फाइट होने वाली है तो वो उनके अंडरकार्ड में अपना UFC डेब्यू करने के लिए रेडी है और अपनी डेब्यू फाइट में उसे चाहिए पैडी पिमलेट। पैडी पिमलेट एक ब्लिम्प है और अगर पैडी पिमलेट उसकी डिवीजन में आता है तो वो पैडी पिमलेट को डिफीट कर देगा। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं माइकल चैंडलर ने क्या कहा उसकी फाइट अगेंस्ट Conor McGregor के बारे में। अभी तक कॉनर और माइकल चैंडलर की फाइट बुक नहीं हुई है और इन दोनों फाइटर्स की इस साल फाइट होने की पॉसिबिलिटी भी काफी ज्यादा स्लिम है। तो इसी के बारे में माइकल चैंडलर का यह कहना है कि UFC को बहुत ज्यादा फाइटर्स को बुक करना पड़ता है और वो नॉन स्टॉप इवेंट्स को बुक करती है। बट अभी तक अगर हम देखें तो UFC ने अभी तक अक्टूबर का कार्ड भी अनाउंस नहीं किया है, इसीलिए अभी दिसंबर तो बहुत दूर की बात है। माइकल चैंडलर के इस इंटरव्यू में देख सकते हैं कि माइकल चैंडलर बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है कि उसके वर्सेस Conor McGregor की फाइट जरूर से होगी, बट उसे सिर्फ ये नहीं पता कि उनकी फाइट की टाइमिंग क्या रहेगी। माइकल चैंडलर ने कहा कि वो अंडरस्टैंड करता है फैंस की ईगरनेस कि उन दोनों की फाइट कब होने वाली है, बट फाइट कब होगी इसके बारे में वो कुछ भी नहीं बोल सकता, इसीलिए वो कंप्लीटली एंजॉय कर रहा है इस प्रोसेस को।
Locked in that you guys will fight. Cool.
Yes, it's more, it's more the timing, you know?
Right.
I mean, when you think about the UFC, the biggest mixed martial arts, uh, corporation or, uh, promotion on the planet, trying to put together Conor, myself, I mean, all these different cards. These guys are putting out fires nonstop. So they haven't even announced, you know, October card, November card, let alone maybe a, if, if we fought in December.
Sure.
I don't put too much stock into it. A lot of people are interested when it's gonna happen, when's Conor coming back, when's our fight gonna happen now that we're building it with the Ultimate Fighter and all that kind of stuff. So I understand, I understand people's eagerness to get the answers, but also you're just a, a victim of the circumstance of it all.
Mm-hmm.
Just I'm just I'm just enjoying the ride.
Yep, for sure.
Uh, I'm the guy. Conor's the guy. We're gonna end up fighting, uh, sometime. That historically, the coaches of the Ultimate Fighter have never not fought, and I don't think Conor would ever wanna delve into his t- legacy being tarnished by him coming back and not.
Not being the guy.
So that's it for today guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।